नमस्कार, PCS up to date program में आपका स्वागत है। आइए खबरों की शुरुआत करते हैं। देश में ग्यारहवीं एग्रीकल्चर सेंसस का शुभारंभ बीते दिनों केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी ने किया। इस मौके पर श्री तोमर ने कहा कि इस सेंसस से भारत जैसे विशाल और कृषि प्रधान देश में व्यापक लाभ होगा। श्री तोमर ने बताया कि किसानों की आमदनी बढ़ाने के साथ ही उनका जीवन स्तर बदलने, छोटे किसानों को संगठित कर उनकी ताकत बढ़ाने, उन्हें लागत प्रभावी फसलों की ओर आकर्षित करने तथा उपज की गुणवत्ता वैश्विक मानकों के अनुरूप करने पर जोर दिया जा रहा है। गौरतलब है कि एग्रीकल्चर सेंसस पाँच साल में की जाती है, जो कोरोना महामारी के बाद अब होगी। एग्रीकल्चर सेंसस का फील्ड वर्क अगस्त 2022 में शुरू होगा। एग्रीकल्चर सेंसस अपेक्षाकृत बारीक स्तर पर विभिन्न प्रकार के कृषि मापदंडों पर सूचना का मुख्य स्रोत है, जैसे प्रचालनात्मक जोत की संख्या और क्षेत्र, उनके आकार, वर्गवार वितरण, भूमि उपयोग, किराएदारी व फसल पद्धति इत्यादि। ये पहला मौका है जब एग्रीकल्चर सेंसस के लिए डाटा संग्रह स्मार्टफोन और टैबलेट पर किया जाएगा, जिससे समय पर डाटा उपलब्ध हो सकेगा। अधिकांश राज्यों ने अपने लैंड रिकॉर्ड्स का डिजिटलीकरण किया है, जिससे एग्रीकल्चर सेंसस के डाटा फीडिंग में और तेजी आएगी। डिजिटलीकृत भूमि रिकॉर्ड का उपयोग और डाटा संग्रह के लिए मोबाइल ऐप के उपयोग से देश में ऑपरेशनल एग्रीकल्चरल होल्डर्स का डाटाबेस तैयार किया जा सकेगा। भारतीय नौसेना को बीते दिनों अपने निर्माता कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड यानी सीएसएल से प्रतिष्ठित स्वदेशी विमान वाहक विक्रांत की डिलीवरी प्राप्त हुई है। इसे भारतीय नौसेना के in house directorate of naval design द्वारा डिजाइन किया गया। यह जहाज शिपिंग मंत्रालय के तहत एक सार्वजनिक क्षेत्र के शिपयार्ड सीएसएल द्वारा निर्मित किया गया है। इस जहाज का नाम एक भारत के पहले एयरक्राफ्ट कैरियर के नाम पर रखा गया है, जिसने 1971 के भारत पाक युद्ध में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। भारत की आज़ादी के 75वीं वर्षगांठ आज़ादी का अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में होने वाले समारोहों के साथ विक्रांत का पुनर्जन्म बढ़ी हुई समुद्री सुरक्षा की दिशा में देश के उत्साह और सामर्थ्य का एक सच्चा प्रमाण है। इससे समुद्री सुरक्षा को बढ़ावा मिलेगा। यह कैरियर दो सौ बासठ मीटर लंबा है और इसका भार लगभग पैंतालीस हजार टन है। यह अपने पूर्ववर्ती की अपेक्षा बहुत बड़ा और आधुनिक है। इस जहाज़ में अठासी मेगावाट बिजली की चार गैस टरबाइनें लगी हैं और इसकी अधिकतम गति अट्ठाईस नॉट समुद्री मील है।
लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए की लागत से निर्मित यह परियोजना रक्षा मंत्रालय और सीएसएल के बीच कॉन्ट्रैक्ट के तीन चरणों में आगे बढ़ी है, जो क्रमशः 2007, 2014 और 2019 में पूरी हुई हैं। इस जहाज़ की नींव फरवरी 2009 में रखी गई थी। इसके बाद अगस्त 2013 में इसे लॉन्च किया गया था। इस जहाज़ में कुल मिलाकर छिहत्तर प्रतिशत स्वदेशी सामग्री लगी है और यह आत्मनिर्भर भारत के लिए देश की खोज का एक आदर्श उदाहरण है, जो सरकार की मेक इन इंडिया पहल पर जोर देता है। विक्रांत की डिलीवरी से भारत ऐसे देशों की चुनिंदा श्रेणी में शामिल हो गया है जिनके पास स्वदेशी रूप से विमान वाहक डिजाइन और निर्माण करने की विशिष्ट क्षमता मौजूद है। अगस्त 2021 और जुलाई 2022 के बीच किए गए व्यापक उपयोगकर्ता स्वीकृति परीक्षणों के बाद सीएसएल द्वारा विक्रांत को भारतीय नौसेना को सौंपा गया है। यह जहाज स्वदेश निर्मित उन्नत किस्म के एएलएच यानी एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर और एलसीए यानी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के अलावा एम आई जी ट्वेंटी नाइन के लड़ाकू जेट कामोव थर्टी वन, एम एच सिक्सटी आर और मल्टी रोल हेलीकॉप्टरों के साथ तीस विमानों से युक्त एयर विंग के संचालन में सक्षम है। इस स्वदेशी विमान कैरियर को जल्द ही भारतीय नौसेना में एक भारतीय नौसेना जहाज आईएनएस विक्रांत के तौर पर शामिल किया जाएगा, जो हिंद महासागर क्षेत्र में भारत की स्थिति और समुद्र में नौसेना के कार्य निष्पादन को बढ़ावा देगा। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी जी ने हाल ही में बताया कि भारत इथेनॉल मिक्स से बायो एविएशन फ्यूल के उत्पादन पर काम कर रहा है, जिसके चलते एयरलाइंस का खर्च कम हो जाएगा। गौरतलब है कि वर्तमान में फ्यूल कॉस्ट एयरलाइंस की कॉस्ट का 75% है। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि सरकार विभिन्न सोर्सेज जैसे कि शुगर, बैम्बू और ग्रेन्स से देश में इथेनॉल के उत्पादन को बढ़ावा दे रही है। दरअसल इथेनॉल एक तरह का अल्कोहल है जिसे पेट्रोल में मिलाकर वाहनों में फ्यूल की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। गौरतलब है कि भारत सरकार ने वर्ष 2025 तक पेट्रोल में 20 फीसदी तक इथेनॉल मिलाने का लक्ष्य रखा है, जबकि वर्तमान में पेट्रोल में केवल 9 फीसदी तक इथेनॉल मिलाया जा रहा है। कहा जा रहा है कि अगले महीने तक देश में फ्लेक्स इंजन्स लॉन्च कर दिए जाएंगे। इन इंजन्स में एक इंटरनल कंबशन इंजन होता है जो पेट्रोल के साथ साथ 83% तक पेट्रोल और इथेनॉल के किसी भी मिश्रण पर ऑपरेट कर सकता है। यह इंजन कार, मोटरसाइकिल और रिक्शा सभी में इस्तेमाल हो सकता है। यह सुनिश्चित किया जा रहा है कि पेट्रोल और इथेनॉल मिश्रण की कैलोरीफिक वैल्यू पेट्रोल के बराबर हो।
यहाँ ईंधन की कैलोरीफिक वैल्यू का मतलब उस ईंधन की एक यूनिट के पूरी तरह जलने पर पैदा होने वाली एनर्जी की मात्रा से है। यह कदम पॉल्यूशन की मात्रा को घटाने के साथ साथ भारत के 16 ट्रिलियन रुपए की क्रूड इंपोर्ट बिल को कम करने में भी मददगार साबित हो सकता है। गौरतलब है कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर हर साल 330 million ton carbon dioxide equivalents contribute करता है, जिसमें से बानवे फीसदी रोडवेज से आता है। और ये भी माना जा रहा है कि 2050 तक ट्रांसपोर्टेशन द्वारा होने वाले इमिशंस 2020 के लेवल से 3.3 टाइम्स बढ़ जाएंगे। बता दें कि इथेनॉल एक इको फ्रेंडली फ्यूल है। भारत में इसका उत्पादन मुख्यतः गन्ने की फसल से होता है, लेकिन शर्करा वाली दूसरी फसलों से भी इसे तैयार किया जा सकता है। भारत वर्तमान में चार सौ पैंसठ करोड़ लीटर इथेनॉल का उत्पादन कर रहा है। कहा जा रहा है कि आने वाले समय में देश में ग्रीन फ्यूल जैसे कि ethanol, methanol, biodiesel, bio CNG, LNG आदि की उपलब्धता बढ़ जाएगी। वहीं ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण भी बढ़ेगा, जिसे मात्र सत्तर रुपये प्रति किलो की कीमत पर बेचने का लक्ष्य रखा गया है। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री और केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन राज्य मंत्री हाल ही में महाराष्ट्र के चंद्रपुर फॉरेस्ट अकादमी में वैश्विक बाघ दिवस 2022 के समारोह में सम्मिलित हुए। दोनों मंत्रियों ने अन्य प्रतिनिधियों के साथ ताडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व का दौरा किया और वहां के परिदृश्य, फूल पौधों और जीव जंतुओं की विविधता की सराहना की। ताडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व में बाघों की संख्या अधिक है, जो स्थानीय आबादी के साथ साथ रहते हैं। मंत्री जी ने एम स्ट्राइप्स नामक मोबाइल एप्लीकेशन की मदद से गश्त लगाने और कानूनी गतिविधियां चलाने के लिए वहां के स्टाफ्स के समर्पण भावना को भी सराहा। मंत्री जी ने यह भी कहा कि विश्व में बाघों की कुल संख्या का सत्तर प्रतिशत से अधिक हिस्से का संरक्षण और बचाव करने में भारत ने मानक स्थापित किया है। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ तिहत्तर में जहां बाघों के अभयारण्यों की शुरुआती संख्या नौ थी, उसे बढ़ाकर अब बावन कर दिया गया है। इसमें सबसे नया अभयारण्य राजस्थान का रामगढ़ विषधारी अभयारण्य है। चार वर्षों में एक बार अखिल भारतीय बाघ आकलन किया जाता है। इस बार वह पांचवीं बार किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि यह गतिविधि 2018 में हुई थी, जिसे Guinness book of world record में भी दर्ज किया गया है। उन्होंने कहा कि भारत चीते को वापस लाने और उसके संरक्षण को उच्च प्राथमिकता दे रहा है। चीता उन्नीस सौ बावन में भारत से विलुप्त हो चुका था। अब इस कार्य को चीता कार्यक्रम के तहत किया जा रहा है। नामीबिया के साथ एक द्विपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किए जा चुके हैं और दक्षिण अफ्रीका के साथ जल्द ही एक समझौता ज्ञापन पर भी हस्ताक्षर किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि यह गौरव की बात है कि भारत बाघ संरक्षण में विश्व में अग्रणी है तथा वह कंबोडिया, चीन, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, म्यांमार और रूस जैसे देशों के साथ बाघ संरक्षण कार्य में सहयोग कर रहा है।
आपको बता दें कि वैश्विक बाघ दिवस मनाने की घोषणा सेंट पीटर्सबर्ग में 29 July 2010 को की गई थी, ताकि बाघ अभ्यारण्यों वाले सभी देशों को साथ लाया जा सके और विश्व स्तर पर बाघों के संरक्षण और उनके मैनेजमेंट का काम किया जा सके। इसके बाद से वैश्विक बाघ दिवस के रूप में इसे प्रतीकात्मक तौर पर मनाया जाता है। हाल ही में चाइना ने हैनान आइलैंड पर स्थित वेनचांग लॉन्च सेंटर से लॉन्ग मार्च 5B रॉकेट लॉन्च किया। इस रॉकेट ने चीन के तियांगोंग स्पेस स्टेशन के दूसरे मॉड्यूल को स्पेस में पहुंचाया है। बताया जा रहा है कि इस रॉकेट का एक हिस्सा तेजी से पृथ्वी की तरफ बढ़ रहा है। यह कहाँ गिरेगा इस पर चीन का कोई नियंत्रण नहीं है। ऐसा तीसरी बार होगा। इससे पहले साल 2020 और 2021 में भी चीन ऐसा कर चुका है। पिछले साल चीन का एक रॉकेट हिंद महासागर में क्रैश हुआ था, जिसके मलबे से पर्यावरण को काफ़ी नुकसान हुआ और 2020 में भी चीन के एक रॉकेट की डेब्रिस से अफ्रीका में प्रॉपर्टी डैमेज हुआ। सामान्यतः एक लॉन्च के बाद रॉकेट खुद को एटमॉस्फेयर में पुश करता है और रिमोट ओशन एरियाज जैसे कि साउथ पैसिफिक में आकर गिरता है। इस प्रक्रिया को कंट्रोल्ड री एंट्री कहा जाता है। लेकिन चीन ने लॉन्ग मार्च 5B रॉकेट को इस तरह प्रोग्राम नहीं किया। कहा जा रहा है कि चीन स्पेस डेब्रिस की रेगुलेशंस को पूरा नहीं कर रहा। बता दें कि स्पेस लाइबिलिटी कन्वेंशन ट्रीटी 1972 के तहत किसी रॉकेट द्वारा की गई तबाही की जिम्मेदारी उसे लॉन्च करने वाले देश की होती है। गौरतलब है कि स्पेस में बहुत सी सैटेलाइट्स भेजी जाती हैं जो कुछ समय बाद काम करना बंद कर देती हैं। वैज्ञानिक उन्हें धीरे धीरे धरती की कक्षा में लाते हैं। यदि वैज्ञानिक उन्हें नष्ट नहीं करें तो वे पृथ्वी पर कहीं भी गिर सकती हैं। छोटे सैटेलाइट्स को आसमान में ही पूरी तरह जल जाते हैं, लेकिन बड़ी सैटेलाइट्स का लगभग 40% हिस्सा धरती तक पहुंचता है। इसीलिए धरती पर एक क्षेत्र निर्धारित किया गया है जहां खराब हुई सैटेलाइट्स या फिर रॉकेट के फ्यूल टैंक्स को गिराया जाता है। इसे पॉइंट नेमो कहा जाता है। दरअसल पॉइंट नेमो एक समुद्री क्षेत्र है। यह ग्रेवयार्ड ऑफ सैटेलाइट्स के नाम से भी जाना जाता है और ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका और न्यूजीलैंड के बीच स्थित है। यह किसी भी सूखी जमीन से सबसे दूर की जगह होती है। बताया गया है कि करीब 200 से 400 स्पेस डेब्रिस यहाँ गिराई जा चुकी हैं। आइए अब नोट करते हैं बुलेटिन पर आधारित सवाल। पहला सवाल है, हाल ही में चर्चा में रहा पॉइंट नेमो किस महासागर में स्थित है? प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर या फिर दक्षिणी सागर।
इसे इंग्लिश में नोट कर लीजिए। In which ocean Point Nemo is located which was in news recently? Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean और साउथ सी। दूसरा सवाल, भारत सरकार ने किस वर्ष तक पेट्रोल में 20% तक इथेनॉल मिलाने का लक्ष्य रखा है? 2024, 2025, 2027 या फिर 2030? इसे इंग्लिश में भी नोट कर लीजिए। By which year the government of India has set a target of mixing 20% ethanol in petrol? 2024, 2025, 2027 और 2030। तो आज के बुलेटिन में इतना ही। कल मिलते हैं इस हफ्ते की कंपाइलेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।